गाइस इस S8 ultra smart watch के पांच ऐसे प्लस पॉइंट बताऊंगा और पांच ऐसे माइनस पॉइंट बताऊंगा, जिससे आपका जो भी कंफ्यूजन है आप उसे दूर कर सकते हैं, आपको ये बाय करनी है या नहीं करनी है।
Oh my God!
Guys ये वीडियो मुझे इसीलिए बनानी पड़ी क्योंकि मुझे कई सारी कमेंट्स आ रही थी कि S8 ultra का प्राइस क्या है, S8 ultra हमें कहां से buy करनी है, क्या S8 ultra हमें buy करनी चाहिए, क्या S8 ultra में हमें कोई प्रॉब्लम हो सकती है। ऐसे मुझे कई सारे कमेंट्स आ रहे थे, तो ये वीडियो आप ही के लिए है। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक कर देना और ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। गाइस तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्लस पॉइंट के बारे में। ये जो स्मार्ट वॉच है ये 4G Android smart watch है, जिसके अंदर हम सिम कार्ड लगा के जो है कॉलिंग वगैरह भी कर सकते हैं और इस स्मार्ट वॉच को आप अपने स्मार्टफोन की तरह यूज कर सकते हो, जिससे आपकी ये स्मार्ट वॉच जो है पूरी स्मार्टफोन बन जाती है। अभी इसके माइनस पॉइंट के बारे में बात करें तो ये स्मार्ट वॉच पे फुल चार्ज करने के बाद जो है आप इसे तीन से चार घंटे ही चला सकते हो, यानी कि इसकी जो बैटरी बैकअप है ये काफी हमें कम मिलती है। और अगर आप इसे कॉलिंग करते टाइम पूरे दिन चलाना चाहते हो तो आप इसे जो है पूरे दिन तक नहीं चला सकते। तो S8 ultra smart watch में हमें सबसे ज्यादा प्रॉब्लम होती है बैटरी बैकअप की। गाइस अभी हम बात करें सेकंड प्लस पॉइंट की, तो इस 4G Android smart watch के अंदर हम विदाउट सिम कार्ड भी इंटरनेट चला सकते हैं, क्योंकि इस स्मार्ट वॉच में हमें वाईफाई का भी ऑप्शन मिल जाता है, जिसकी मदद से आप अपने स्मार्ट वॉच में वाईफाई कनेक्ट करने के बाद इंटरनेट चला सकते हो।
क्या बात है सर।
यानी कि ये सेम टू सेम अपने स्मार्टफोन की तरह ही इसे यूज करना है। वैसे इस वॉच की अगर हम सेकंड माइनस पॉइंट की बात करें तो यहाँ पे ये 4G Android smart watch होने की वजह से थोड़ी सी हीटिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। ये फुल्ली एंड्रॉइड स्मार्ट वॉच है, जिसकी वजह से आप अगर इस स्मार्ट वॉच को थोड़ी देर तक यूज करते हो तो आपको ये हीटिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। गाइस अभी हम बात करें इसके थर्ड प्लस पॉइंट की, तो ये S8 ultra smart watch में हम इंटरनेट चला सकते हैं और इसी की मदद से हम इसमें कोई भी गेम्स को भी डाउनलोड कर सकते हैं। यानी कि जो गेम्स हम अपने स्मार्टफोन में यूज करते हैं वो सभी गेम्स को आप इस स्मार्ट वॉच में भी यूज कर सकते हो। गाइस अभी हम बात करें इसके थर्ड माइनस पॉइंट के बारे में, तो ये S8 ultra smart watch में यहाँ पे बैक साइड में जो सेंसर है ये प्रॉपरली वर्क नहीं करता है। जैसे आप इस सेंसर को यूज करते हो तो यहाँ पे जो है आपको अपने हैंड पे नहीं लगाना है, ये फिर भी आपको जो है हार्ट रेट दिखा सकता है। यानी कि इसका जो सेंसर है ये प्रॉपरली वर्क नहीं करता है। इसके बैक साइड में यहाँ पे हमें ऐसी लाइटिंग्स वगैरह देखने को मिल जाती है, लेकिन इसके जो सेंसर हमें दिखाए जाते हैं ये प्रॉपरली बिल्कुल वर्क नहीं करते। गाइस अभी हम बात करें इस स्मार्ट वॉच के फोर्थ प्लस पॉइंट की, तो इस स्मार्ट वॉच में आप अपने स्मार्टफोन की तरह कुछ भी यहाँ पे सर्च करके जो है यूज कर सकते हो। यानी कि आपको इसके अंदर कोई भी वेबसाइट ओपन करनी है या तो कुछ भी ओपन करना है, यहाँ पे जो आप गूगल में सर्च करके अपने स्मार्टफोन की तरह सब कुछ सर्च कर सकते हो। गाइस इसके फोर्थ माइनस पॉइंट की बात करें तो ये एंड्रॉइड स्मार्ट वॉच है, जिसकी वजह से काफी हमें मोटी सी मिल जाती है। देख सकते हैं ये नॉर्मल स्मार्ट वॉच की कंपेयर में हमें काफी मोटी देखने को मिलती है और पहनने के बाद भी ये काफी मोटी सी दिखती है। गाइस अभी हम बात करेंगे फिफ्थ प्लस पॉइंट की, तो ये फुल्ली एंड्रॉइड स्मार्ट वॉच होने की वजह से आप जो इसके अंदर यूट्यूब भी इजीली चला सकते हैं। गाइस जैसे आप अपने स्मार्टफोन में यूट्यूब चलाते हो उसी तरीके से आप इस स्मार्ट वॉच में भी यूट्यूब चला सकते हैं। जैसे कि आपको फुल स्क्रीन में यूट्यूब देखना हो या तो फुल एचडी में देखना हो, वो सब कुछ जो है आप इस स्मार्ट वॉच में कर सकते हैं। और गाइस इस स्मार्ट वॉच में यूट्यूब के अलावा आप कई सारी एप्लीकेशंस को भी डाउनलोड कर सकते हो। गाइस अभी हम बात करें इसके फिफ्थ माइनस पॉइंट की, तो इस स्मार्ट वॉच में हमें सोलह जीबी का इंटरनल स्टोरेज मिलता है।
जिसकी वजह से हम थोड़ा बहुत डाउनलोड करते हैं तो उसके बाद इसका जो स्टोरेज है ये फुल होने लगता है। और जैसे इसका स्टोरेज जो है वो फुल होता है तो यहाँ पे हमारी स्मार्ट वॉच हैंग भी होने लगती है, यानी कि स्मार्ट वॉच में आपको स्टोरेज की भी काफी प्रॉब्लम हो सकती है। गाइस तो ये थे S8 ultra smart watch के पांच प्लस पॉइंट और पांच माइनस पॉइंट। I hope कि सभी पॉइंट्स को देखने के बाद आपको पता चल गया होगा कि आपको S8 ultra buy करनी है या नहीं करनी है। गाइस ये वीडियो आपके लिए थोड़ी बहुत भी हेल्पफुल रही हो तो इसे लाइक कर सकते हैं और ऐसे नए नए वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।